Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे पैंट में किस तरीके से आप पॉकेट अटैच कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका मैं बताने वाली हूँ, बस आपको वीडियो वीडियो को एंड तक देखना है, आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। और इस पैंट की कटिंग और स्टिचिंग भी मैं इसके नेक्स्ट वीडियो में डालूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे मैंने ये डबल फैब्रिक ले लिया है, फोल्ड किया हुआ, एक साइड से बंद है, एक साइड से खुला है। देखिए ओपन साइड मेरे साइड है, तो लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पर लेंथ मैंने जो ली है वो देख लेते हैं। देखिए यहाँ से जो लेंथ मैंने लिया है वो सात इंच है और यहाँ से जो लेंथ है टेन एंड हाफ, साढ़े दस इंच है। आप इसको तेरह इंच तक एक्सटेंड कर सकते हैं, तेरह इंच तक रख सकते हैं लंबा। और देखिए यहाँ से क्या करा है मैंने, साइड से राउंड घुमाते हुए इसको हल्का सा हम राउंड शेप दे देंगे। देखिए ढाई इंच के करीब है ये। अब मैं इसको कट कर लेती हूँ। इसकी लेंथ मैंने साढ़े दस इंच यानी कि टेन पॉइंट फाइव रखा है, आप तेरह इंच तक इसको रख सकते हैं। और चौड़ाई सात इंच रखी है मैंने। देखिए ये हो गया। और अब हम इसको पैंट में अटैच करेंगे। तो ये हमारा पैंट है। तो इसके पहले हम आसन वाले पार्ट्स को जॉइन कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बैक पार्ट है और वो हमारा फ्रंट पार्ट है। तो यहाँ से मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ और इस वाले पार्ट को भी मैं इसके आसन वाले पार्ट से यहाँ से स्टिच कर लूँगी। देखिए इसको स्टिच कर लेती हूँ और उसके बाद हम देखते हैं किस तरीके से करना है। तो देखिए ये हो चुका है। तो ये मेरा पैंट का फ्रंट वाला पार्ट है और फ्रंट वाले पार्ट में ही हमें जो है पॉकेट को अटैच करना है। और देखिए ये है बैक वाला पार्ट। तो बैक वाला पार्ट हमें उसमें इसका कोई काम नहीं है, फ्रंट वाले पार्ट में ही हमें पॉकेट को अटैच करना है। तो मैं इसको साइड में कर देती हूँ। जब हम पैंट में पॉकेट अटैच करते हैं तो देखिए जो फ्रंट वाला पार्ट है पैंट का, उसके सीधे वाले पार्ट को हमें रखना है। देखिए सीधा वाला पल्ला ऊपर की साइड रखना है, ये देख सकते हैं आप, सीधा वाला पल्ला ऊपर की साइड है और उल्टा वाला पल्ला अंदर की साइड है। दो इंच का मैंने इलास्टिक के लिए मार्जिन लिया था तो उसका मैं निशान लगा ले रही हूँ। देखिए इस तरीके से। और यहाँ से आप एक से दो इंच नीचे गैप दे सकते हैं। मैंने एक इंच गैप दिया है और फाइव पॉइंट फाइव का निशान लगा रही हूँ यहाँ से। और यहाँ से आधा इंच का निशान इसको हम मिला लेंगे। ये इतना गैप दिया है कि इसमें हमारा हाथ इजीली चला जाए। देखिए इस तरीके से मिला लेंगे इसको, ये निशान हो गया। और अब हम पॉकेट वाला फैब्रिक लेंगे जो हमें पॉकेट के लिए चाहिए। देखिए इस तरीके से था, तो हमें इस तरीके से बिल्कुल यहाँ पर रखना है इसे। ये देखिए खोल के इस तरीके से रख लेना है बिल्कुल। और जो आपने नीचे निशान लगाया है वैसे ही सेम एज it is इस पे भी हमें निशान लगाना है। तो देखिए इस तरीके से मैं लगा लूँगी।
और इन लाइंस को भी मिला लूँगी। अब इसके ऊपर रखते हुए इस निशान के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। जैसे जैसे हमने निशान लगाया बिल्कुल वैसे ही हमें सिलाई लगा लेना है। सिलाई हो जाने के बाद अब हमें इसमें कट लगाना है। तो इसके जो निशान जो हमने लगाया है उसके बाहर की साइड देखिए सिल गया है ये। तो बाहर की साइड आधे इंच से भी कम का गैप देते हुए देखिए निशान जितना ही हमें कट लगाना है। बाहर की साइड निशान लगे, निशान के कट लगाया है मैंने, ये देखिए इस तरीके से ये हो गया है। इस तरीके से रख लिया हमने इसको। और अब हमें इसकी किनारी जो है नीचे वाला पार्ट उसको बंद कर लेना है। इसके नीचे वाले पार्ट को भी हमने सिल लिया है और ये देख सकते हैं आप, जैसे नॉर्मल हमने पहले रखा था बिल्कुल वैसे ही नॉर्मल रखने पर ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। नीचे वाला पार्ट इसका सिला हुआ है, ये हमने किनारे सिल रखी है और यहाँ से इस तरीके से खुला है। अब हम इसको पलट लेंगे इस तरह से। पलट लेने के बाद ये हमारा बैक साइड में चला जाएगा। देखिए इस तरीके से आ गया ये बाहर की साइड। तो इसको अब हम पीछे की साइड कर लेंगे और जो आधा इंच का हमने कट लगाया था ये देखिए ये हमारा फैब्रिक इस तरीके से बाहर की साइड आ जाएगा। और अब हमें इनके किनारे से बिल्कुल साइड से किनारे किनारे से पूरे में सिलाई लगा लेना है। और जितना ही आप पास जितने अच्छे से लगाएंगे उतना ही ये सही नज़र आएगा, अच्छा लगेगा। तो मैं इसकी भी सिलाई लगा लेती हूँ। उम्मीद है आपको यहाँ तक वीडियो अच्छे समझ में आई होगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियोस आती रहेंगी। और इसके अगले वीडियो में मैं इसके पैंट की कटिंग और स्टिचिंग दोनों ही अपलोड करूँगी, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। बहुत ही मैं आसान तरीके से मैंने उसमें बताया हुआ है, बहुत ही ईजीली आपको समझ में आ जाएगा। तो इसको हमने स्टिच कर लिया है, किनारे इसकी स्टिच हो गई है। तो उसके बाद इसके ऊपर वाला पार्ट देखिए खुला रहेगा जेब का, इस तरीके से है। देखिए ये हो गया ऊपर वाला पार्ट इसका खुला हुआ। जब आप इलास्टिक लगाएंगे तो वो वाला पार्ट भी इसका बंद हो जाएगा। ये देखिए बाकी ये सारा पार्ट बंद है और ऊपर वाले पार्ट में जब आप इलास्टिक लगाएंगे तो वो भी बंद हो जाएगा और हमारा पॉकेट जो है बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है। और इसके ऊपर अब हमें बैक वाला पार्ट रख लेना है और ये किनारे इससे मिलाते हुए सिल देना है और ध्यान रखना है कि हमारा जो जेब वाला जो खुला पार्ट है वो उसमें ना सिले। तो इसके आप नेक्स्ट वाले वीडियो में इसकी सिलाई भी आप देख लेंगे।